तो दोस्तों स्वागत आप लोग का संजु खश्ला चैनल के उपर मैं आप लोगा दोस्ता कास मुझे उम्मीद है कि आपनों अच्छे होंगे आज के वीडियो में क्लास 11 का एकोनॉमिस का कैप्टर नमार थार पार्टीशन वैलू कलेक्टर नमार टू लिख्या गए जिसमे हम लोग जिसमें हम लोग कोटाइल्स के जितने भी इंडिवीजुली देश्क्रिक्टी और कॉंटेंडी वस्तिरों अगर आपने मेरा कल का लेक्टर नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिक्शन में जाके देख लिए मैंकर आप लोग को यह एक्स्प्रिंट करके दिया था क कि कि हमारा डिसाइल्स प्रसंटाइल्स और कोटाइल्स का मीनिंग क्या होता है उनके फार्मूला क्या होता है अप्लाइ करना हो गया अगर आपको चार से पान सम दिए अगर आपको कौश कर लिए तो आपको चाप्टर नम्माद 3 में और कुश पढ़ने की जरूद नहीं तो आईए मिना किसी देरी से हम लोग live example के साथ को solve करते हैं हम लोग का सबसे पहला patient前 क्या है हम लोग उसको शुआ कर लेते सबसे हि Coleman हमारा क्या दिया सबसे पहले हमें individually data के solve करेंगे तो झाल पर हम नहीं इसलिए और इसलिए इंडी वीजोबी डाटमनों इसलिए करता है इसलिए इंडिविजुली डेटा का हम लोग लेखें तो आए हम लोग सबसे पहले इसका कोईशन देख लेते हैं हमें क्या पूछा है काल्कुलेट की युवन आपेसे पहले मैं इसका का लेक्साक्राइब लिके तब लोग को आपके पेपर में पूछे जाएंगी करों आपको आपको ऐसा क Quantum का भी भी दीफिया कोई भी अगर ऐसा नम्बर दिख जाय तो आप लोगो मं उसको आ Adding करों कों से ओर्टर में आपे मज़ें तो आपको कर लिए अरेंज i arrange the series arrange the series in ascending order and ascending order अभी आप लोको इतना पता होगा कि ascending order descending order क्या होता है class 11 में आ गायों नहीं पाता है फिर बतास देख़ो at descending order यह चीज़ होता है कि कोई भी नमबर उपर से नीचे के तरफ और अभी अब बोलो 3 2 1 0-1-2-3 तो उपर से नीचे आ रहा है और उपर से नीचे जाता था तो इसको अभी जो आपने लोग को यहां पे जो यह नमबर दिया अभी यह आपने आप लोग को यहां पर आपने आसेंडिक उडर में सेट करेंगे तो यहां पर देखो सबसे छोटा नमर आप लोग को कौन साथ देख दिख रहा है तो मुझे दिख्या मुझे दिख्या फूर्टी नमबर मैं लिख लेता हूं कि इस्य ओक्ते ट्रिय के दना लिगे यहां में आप लोग को कि कि अघ्राइन संसलिंक लें और नहां में अख्या दिख्या है कि तो आए आफ इस हमें 64 दिया दो मैं आपके लिखेंगे 64 फिर में 65 दिया है ओके फिर 64 हमें लिख लिए 65 फिर में 68 भी दिया तो 68 से 68 नाइट नौन हमें देख रखा है 68 69 फिर आप देखो इससे कहों है इससे पाला नमर तो 82 हमें दिया है हम यहां पर लिखेंगे 82 फिर हम दिया 83 फिर दिया 84 और 85 हम लोग इसको लिख लिए हो के फ्रेंट्स अभी हम लोग को इतना ही जरूवत था अभी हमने उसके बाद फार्मला लगाएंगे और अपना अंजर को कैलकुलेट कर लेंगे बिना किसी है डिपिकल्टी के भी रहा है तो आईए देखते हैं सबसे परला इसको काउंट करो यह है कितना वर टू थ्री फोर फाइट नाइन टैन इलेवन टोल कितना है इलेवन है तो हम लोग यहां पर लिख लेंगे एन इकवल टू इलेवन अभी एन क्या होता है में कल आप लोग को पूछाता है तो हमारा फार्मूला का है साइज और फर्मूला साइज और आप यह हमारा यह है तो इसी तरीके से छलते यहाएगा यहां पर आजाएगा साई आप अभी साइग और यहाँ अपर एन एन हमारा कितना 11 प्लस वणा पॉर यह ब्रेक्ट में फिर एंट ऑब्जर वेशन में चला जाएगा फिर हमें क्या करना है कुछ नहीं करना है अभी यह तो इसका अप्जभर वेसर निकाल रही भाई यह सब होने कि सम्भावनाय है फिर क्यू जो सईज और अब देखो आप फौर टू जाया थक्राघ्णत थ्टू अभी आप अब याप इस्टी तो इसमें थाड जाए है 40 45 51 मतलब 55 55 हमारा हमारा जो क्यों शुवरे इस कांसा 55 मिलका मतलब उस क्लास में उस क्लास में जो क्यों का जो बच्चे का में मार्स पता करना था उसको 55 परसेंटेज Temple तेक्स्ट बूक में लिखा हो दो क्या करेंगे तो सेम फर्मूला क्यू था साइज ओफ एन प्लस वर्ण अपान फॉर फिर एंथ ऑबजबेशन यह मारा क्या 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 चला जायगा एंथ ऑब्जबेशन यह आपको कंपल्सरी लिखना यह वरना मार्कस आपके क्ट आउट कर यहाँ पर दिए जाएंगे जितना पता होगा फिर अम्हें पर कहा करेंगे फिर इक वल्टू अब देखो अगर आप अगर आप यहाँ पर बार बार साइज आफ आफ नहीं लिखना चाहते हो तो उसके लिए एक जुगार किया आप लोग यहाँ लिख लो सीधा 3 जोकि में हो जाएगा फिर ने क्या दिया है क्यूथ 3 दिया नाा कोई बात निंदेख रहरे चला जाएगा हमारा ब्रेकट में और भुछ ज unfamiliar on- caption पर बहुत ओम क्या दिया to the whole 444 Review ए जाएगा थ्री और येHigh नहीं चला जाएगा वसी बात ने शुचो जाने दो फिर के खैश्म नाइन्द रहेगा अ मारा घृत सब्सक्राइब यहां पर लिख लेते हैं इसको आप लोग को ऐसा बॉक्स बना के दिखाना पड़ेगा आपको कुछ नहीं कर सकते हैं फिर आपको फाइनली आंसर इस तरीके से लिए नोट डाउन करना है कि तरीके से इक्वल टो 55 एन जो कि यहां पर आपको दिख रहा है कि त्री एक्वल टो 83 आप लोग का समझ में आ गया होगा इसके लिए फिर आप लोग इसका भी ले लिजी ए के मुझे वाली कभी ओके मुझे हो समय में आ गया होगाँ आप हम लोग अपने बटतें नेक्स पेज़ की उपर इसमें लोग शॉल्फ करेंगे डिस्क्रिटी डाटा तो यह आपको इससी आपको मैं इसका इसका इसांपल भी दिखाता हूं क्या दिए ती डाटा च्या होत तो आई देख लेगे डिस्क्रिप्टी डाटा यह बाय अरेंजिंग दॉब्जेवशन देडाइस असेंडिंग और दिसेंडिंग वर्डर भी डिराइव हमें इसमें क्या पता करना देखें फाइंड आउट की वन एड की फिरी गूर्ट करना है बहुत इसी है जैसा भी अब इतने लोगको income हो रहा है कोई बात नहीं हमें इसका डिस्क creepy डाटा फाइंडना चलाना है कि जो किवन है इसको कितना इंग्व हो रहा है और उसको लिए सबसे पहले आप लोगोग को काम करना पड़ेगा Bent अ पारेगा इस दोस्तों आप लोगवां करना ही पड़ेगा ताम टेबल रख कर लेते हैं सबसे पहले हम लोग लिख लेते कि अरेंजिंग ड़र में पर आरेंजमेंट करेंगे अ कोई दिक तो क्योंकि आप देखो आप लोग में नाइन क्यों क्यों चाहिए आप देखो दो चार छे एक साथ साथ एक आठ और और हमारा एक फाइनल आसे के लिए रहेगा नौ इसके पीछे भी लॉजिक था जो कि मैं आप लोग को बता दिया सबसे पहले यहां पर कैसे आपको इसी टेब दोनामपरोंट में लेंगा नमबर आफैर यह पर्सर सबसाति नहीं लुट्प्रेटर फिर हमें रद्प्रेज के लगें लोग का इंकम है खमने स्बीकार में और सब्सक्क्रार सब्सक्रा जार्ण तो आईए अब हम लोग कॉलम मतलम अच्छा ड्राव कर लेते हैं फिर मैं आप लोग को बताता हूं कि अधर कॉलम होगा ड्रोव इंकम लेक्ट कितने इंकम हो रहा हम लोग को मैंने आप एक क्या लिखा असेंडिंग ओर तो सबसे कम क्या दिया है 4 लेक्स तो पहले हो लिखो 4 फिर हमें दिया 5 फिर हमें क्या दिया 6456 ओके दोस्ते का फिर देखा हमें क्या दिया नाइन फिर टैड कि टूवेल फिफ्टे इतने सारे गव होते हैं तो अब हम लोग क्या करेंगे देखो अब फोर लेक्स रुपए कितने लोग कमाते हैं 6 लोग और फाइज की नीचे एड दिया और शिक्स के नीचे नमें दिया 9 और हमारा नाइन की नीचे टूवेल है दिया और टैन की निचे 10 है दिया और टूल नीचे 8 15 नीचे 6 ओके अभी अमनों आप निकालेंगे नंबर ओफ कितना है तो अभी आपनों इसको प्लस कर देखो आप 6 प्लस 8 14 आप 14 प्लस 9 14 प्लस 9 23 आप 23 प्लस 12 आप फे 35 35 प्लस 10 45 45 प्लस 8 आप 45 प्लस 8 54 आप 53 आप 53 प्लस 6 59 तो मारा याप वह जाता है एन इक्वल टू 59 हमें एन कितना मिला आप 59 तो हम लोगा निकालेंगे इसका इसका कंटीवेट फरसन निकालेंगे हमें एक सिक्स दिया तो हम लिख लिए 6 दाज देखिया आप 6 प्लस 8 14 ओके अब क्या यहां प्लस 9 तो फूर्टी प्लस 9 23 आप 23 प्लस 12 35 35 प्लस 10 45 और 45 प्लस 8 आप 53 प्लस 6 59 आप लोग एक अगरितने के लिए कि यहां का नंबर रहां का सेम तो सेम आरा तो आपस्दल कि आप लोग आप लोग आप लोगा जो क्यक्यों पारटें भील्कुल साही और strongerly हुआ है अब यह फॉर्मयले की तरह बढ़ते हैं हमें सबसे पहले यहां पर क्या पाइद लगतना है की लिखन सब्सक्राइब लगाया हुआ था कि फिर फिर वाल्ण हमें कितना वन करना तो हमने यहां पर लिख सकते कि वन अपन 4 एन में कितना यह 59 प्लस वन फिर एंद ऑप लिख ने अब लिखोगे तो कोई बात नहीं होगा आपका मांक्स काटा नहीं जाएगा फिर उन्हों नोगा करेंगे की वन एक्वल टू वान ऐसे रखो आप फिन नाइफ प्लस एसटी आपाउन फॉर एंट अब्जेबेसर एंद आप्जेबेसर हमारा हो जाता है क्यूं सिब्सक्राइब तो आता है तो फिफ्टेंट फोर्जा सिस्टेंट तो हमारा हो जाएगा फिफ्टेंट अब्जर्वेशन फिफ्टेंट अब्जर्वेशन तो आपको इस लाइंगा टेबल देखो स्टीक फिफ्टेंट बतलब हमारा फिफ्टेंट वीडियों क्यों काम लाइं युद्ध अब लें सकते हो वह नहीं ले सकते हैं क्यों क्यों कि कि इसका सीफ हो जाएगा हमारा हमारा सीफ इसका दोस्तों 23 हो जाएगा इसलिए इसका कोड़ाई वेलू सिक्स लैक्स आ जाएगा अब आप बोलोगे मतलब नहीं समया की ऊपर से निकल गया हो कोई बास नी समझाता हूं हमें 15 तो आप दिया है तो सिक्स फोर्टी मतलब सब्सक्राइब लिख सकते हो कभी आप लोग को अगर 15 दिया तो आप देखो 14 से उपार 23 स्विश का परसन देखो अभी अगर आप अभी आपको टूंटी दिया आप लोग इस तरीके से आप लोग मैंने आपको क्यों सॉल्फ कर ले जाओगे आप लोग वहाला खुद प्र अपर क्रिटिकल है लेकिन बहुत एजी है यहाँ पर किवन और क्यूथ हमें फाइन आउट करना है मैं आपको क्यूध करने दें झूंगा और आपको क्यूथ है खुध फाईयं आओट करना में आपको किवन फाइंड परक्रेक्तिस एक अच्छे खासा हो जाएगा तो आये के फिर भी explain करने के लिए इसको लेके आया हूं तो आइए हमने इसका टेबल कर लेते हैं कौन साथ थर्ड हमारा continuous data दिया हुआ है थर्ड के आजिया continuous data तो टेबल कर लेते हैं हमें कितनी हमारा इतना ही लाइन में काम हो जाएगा वही बात नहीं आई है हम लोग इसको इसको फिलप कैसे करेंगा यहां पर क्या लिखा है अधया soli借ीbeTree इंसे डियं Cr neste से पहले आप लोग यहां परनी रैनफड की रैनफड इन- सी इमेश होती है उक इसको इसको आप भ्रैकट ज्योंत फिर आपको यह नंबर औफ फिर आपर कि पड़ेगा दीख यहांप लिख़ने का जगनि हिसके लिए में आपर सी अफ लिख लिखते रहा हूं अब यह था रहा है तो आपको पता ही होगा भाई आप आप आई इसका दोस्तों आप लोग का जो बेसिक एक्जामपल आप लोग लास्टेंथ में मीड अमीड मीडियोन अरिसमेटिक प्रोग्रेसंस अरिसमेटिक मीड आप लो कोई दीक्रेंस में होनी वाली नहीं है क्या दिए प्रटीफोर प्रटीफोर प्लस फिफ्टी दो मारा एंड हो जाएगा इक्वल टो 50 क्योंकि इसके इक्वली आना चाहिए तो मतलब यह हमारा राइट होगा यहां तो आपको समझ में आ गया होगा इसमें की वन और की क्यूचिरी दोनों फाइन आट करना मैं आपको की वन फा प्लस वन बोलो या तो एंड व फॉर बोलवाद एक ही होती है कि अप्लस भी करोगो तो दोस्तों वन ही होता है तो क्यूंट आप यहां पर वाण भी लिख तो यहां था आप आप साइज फॉर वन भी लिख तो फोर हमें कितना दिया था था बहुत है तो फिफ्टी हमें देखे रखा था तो एंट अब्जबेशन एंट आप दोब्जबे गाइंट और विखे में बचेगा तो फिल पॉंट फाइंट कितना में कांट किया जाए तुल पॉंट फाइगा तो आई है जो पिछले पेश्में चार्ट से भी बना कि आए अभी सैवरे ने टोंटेशा से छोटा टुल पॉंट पाइए लेकिन से उपर हमारा क्या हो करेंग कि तरीके से लिखेंगे क्वाओं विस तरिकास यहां पर लिखेंगे त्वस्क्राइवरा लाइस लाइस इसी अ वक्राइव मतलब क्या प्रिक अब फिर दियर फॉर्ट में लूट पर फरस्ट कॉटाल क्लास नुखिए पहला को टाइल क्लास फर्स्ट कोटाइल क्लास घ्रती फोटी यह 3040 कैसे है और यह इस बता दिया हूं अब हम लोग अब मैं आप लोग को कर एक और फार्मुला बताया था कि अधी इस ते लोगा एल हम्हारा हो गया 30 क्योंकि लुए आपको मालूम पर जाएगा हमारा सी एफ हमारा सी आप लोग को पता ही है हम लोग को पता ही है हम लोग चार्ट फर्म में भी देखे थे और यहां पर अपने नया फार्मुला लगाएंगी कौन सा जो किमिकल बताया था क्या था एल प्लस एन अपन फोर माइनस सी एफ अपन एफ मंटिप्लेबा एक्च यह मारा फार्मुला है देखो पहला स्टेप तो इसमें सब लोग सॉल्व पर लेकिन जो यह स्टेप सॉल्व करे यह वही सिकंदर होता है तो देखे एल हमें थर्टी दिया प्लस कर दो हमें एन कितना दिया तो 50 दिया है अब आप आपन में करो इसको 20 क्योंकि हमें f 20 एदिया मंटिप्लेबा लगा एच्छ में प्लस तेन दिया है आपको समझ में आ रहा होगा आप इसको स्वाल्फ करो 30 इस तरीके से आपको एक value मिलेगी तो अभी आपले इसको भी solve करो और छोटा करो इतना छोटा कर सकते हो अब 12.5 को 7 से अगर मैनस करो आपको मिलेगा 5.5 मंठीप्ला बैट आप आप हों 20 डिवाइड बैफिर मंठीप्ला पैट इसको और मिलेगा 55 अभी आप इसको और चोटा करो अभी और चोटा हो सकता है अब याप इस 20 को 55 से दिवाइड कर तो आपको मिल जाएगा 2.75 तो फिर किया जाएगा तो आप ले लीजिए मैंने आपको की वन पाइंड आउट करके दिया मुझे उमीद है कि आप लोग की खुद कर लोगे क्योंकि अगर समय ही प्रेक्टिस आपको करवा दो आप खुद से कुछ नहीं करने वाला तो जाके उसको कर ले ना मिलेंगे नेक्स लेक्टर में तो उसमें आपको एक कदम औ और आके बढ़ते हैं इसी कर जो आप लोग का जो डिसाइल से दिया हुए वह एक्स्पेंड करके दूंगा तो अब लेक्टर में तब तक के लिए जाहिए